स्वागत है आप सभी का आपके YouTube channel YDP public school पे। आज हम फिर से स्वागत करते हैं जवाहर नवोदय विद्यालय 2020 और 21 के प्रिपरेशन के लिए छात्रों के लिए, जो कि आज हम लोग इस वीडियो में पढ़ेंगे Nonverbal Reasoning मीन्स आभासिक तर्क शक्ति। इसमें कि पहला जो चैप्टर हमारा है वह है श्रृंखला, जिसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, series कहते हैं। तो चलिए एक एक पॉइंट को बहुत अच्छी तरह से ध्यान देंगे आप सभी और बहुत सारे क्वेश्चन को भी हम लोग करेंगे। तो पहले पॉइंट बाय पॉइंट हम लोग पढ़ते चलते हैं, ठीक ना। पहला जो हमारा टॉपिक है, पहला जो हमारा टॉपिक है वह है श्रृंखला। पहले इस चैप्टर को बनाने से पहले हमको श्रृंखला के बारे में जानना होगा कि श्रृंखला होता क्या है, ठीक है ना। जैसे इंग्लिश में क्या कहते हैं, series कहते हैं। तो पहले तो इसके बारे में हमें जानना होगा कि ये श्रृंखला है क्या। तो चलिए ध्यान दीजिए, श्रृंखला का अर्थ है, श्रृंखला का अर्थ है आकृतियों की, आकृतियों का क्रमबद्ध या क्रमबद्ध या क्रमबद्ध रूप से क्या करना, व्यवस्थित करण करना। चलिए, श्रृंखला का अर्थ है आकृतियों का क्रमबद्ध, क्रमबद्ध तरीकों से, और सॉरी यहाँ पे क्रमबद्ध तरीकों से क्या करना, व्यवस्थित करण करना। तो श्रृंखला का अर्थ है आकृतियों का क्रमबद्ध रूप से व्यवस्थित, व्यवस्थितकरण करना, व्यवस्थितकरण करना। तो श्रृंखला series, श्रृंखला का अर्थ है आकृतियों का क्रमबद्ध रूप से व्यवस्थितकरण करना, सॉरी व्यवस्थीकरण करना। ये हमारा हो गया श्रृंखला। चलिए अब इसी के आगे अब हम लोग एक एक पॉइंट के श्रृंखला के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद मतलब किस तरह से क्वेश्चन आता है बनाने के लिए हमें दिया जाता है, तो उस चीज़ को हम लोग पॉइंट बाय पॉइंट को सीखेंगे। तो चलिए पॉइंट बाय पॉइंट नोट करते चलिए। पहले हम लोग क्या करेंगे, पहले जानेंगे कि इसमें जो श्रृंखला में, श्रृंखला में क्वेश्चन कैसा पूछा जाता है, ठीक ना। तो पहले एक क्वेश्चन देखिए, उसके बाद आगे हम लोग पॉइंट को पढ़ेंगे। तो पहले यहाँ पर से एक फिगर बनाते हैं, ठीक है, फिगर बना लेते हैं। देखिए पहली चीज़ इसमें तो मतलब हमें कितना दिया रहता है फिगर, चार फिगर दिया रहता है, ठीक ना। मतलब आपको ये हमारा क्वेश्चन है, यहाँ पे लिख लीजिए क्वेश्चन, ये हमारा क्या है, क्वेश्चन है। अब क्वेश्चन में देखिए चित्र कैसे दिया रहता है। इसमें एक ये चित्र है, फिर एक ये है, फिर एक ये है और ये वाट यहाँ पे दिया हुआ रहता है, ठीक है। और यहाँ पर आपको आंसर चीज़ दी, मतलब आंसर शीट दिया हुआ रहता है, इसी में से आपको जो है ना चुनना होता है। एक और दिया रहेगा पिक्चर आपको यहाँ पर से, ठीक है। चार बॉक्स बना लिए। अब इसमें चित्र दिया हुआ रहेगा तो चित्र बना लेते हैं, जीरो बॉक्स, उसके बाद एक षष्ठभुज, मतलब छः भुजाओं वाली। अब एक चीज़ पहले जान लीजिए, ये दो भुजाओं वाली थी, ये तीन भुजाओं वाली, ये चार भुजाओं वाली, ठीक है। एक series, ठीक ना, क्रमबद्ध चल रही है। पहले दो आई, दो वाला, दो भुजा वाली आई, फिर तीन भुजा वाला आया, फिर उसके बाद क्या आया, चार भुजा वाला, मतलब एक क्रम में चल रही है ना। बताया आपको यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पर दो भुजाओं वाले चित्र है, यहाँ पे तीन भुजाओं वाली, यहाँ पे चार भुजाओं वाली, मतलब एक series में चल रही है, ठीक ना। तो यहाँ पे पहले ऑप्शन मार लीजिए, एक दो तीन और चार, इसका ऑप्शन इधर लिखना है, ठीक ना, आंसर इधर लिखना है। तो series में चल रही है दो तीन और चार। इसके बाद कौन सी संख्या वाली आएगी, तो पाँच वाली। तो पाँच वाली ऑप्शन है हमारा एक दो तीन चार पाँच, ये ठीक है। लेकिन छांटना कैसे है, पहले सभी पिक्चर को देखना है, ये नहीं कि जो भी हमको दिखा उसको लिख दिए। पहले देखेंगे पहला ऑप्शन में, और तो ये सर्किल दिया हुआ है तो ये तो हो नहीं सकता है। दूसरा को ये हमें लगा कि ये हुआ है, लेकिन फिर आगे भी बढ़ना है। फिर देखेंगे यहाँ पर ये तो चतुर्भुज है, यहाँ पर चतुर्भुज था, ये भी नहीं होगा। लेकिन फिर यहाँ पर आया षष्ठभुज, मतलब सिक्स भुजाओं वाला, तो ये भी नहीं हो सकता है। पहले पाँच आएगा तब ना सिक्स आएगा, उसके बाद पाँच। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दो, यहाँ पे क्या हो जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा। तो ये जो हमारा जो चित्र था, ये जो हमारा था क्वेश्चन, तो नोट यहाँ पे कर लीजिएगा पहला पॉइंट, ठीक ना। अब यहाँ पर से आपको हम नोट लिखा देते हैं, तो नोट लिखिएगा, आकृतियों की भुजाओं, आकृतियों, आकृतियों की भुजाओं या रेखाओं की संख्या में, की संख्या में वृद्धि या कमी के आधार पर, कमी पर आधारित, समझ गए? समझ गए ना? श्रृंखला क्या है? series. श्रृंखला का अर्थ है आकृतियों का क्रमबद्ध रूप से व्यवस्थीकरण करना, वो यो वो स्वतः संयुक्त हर्षिका कोरोनकरण, व्यवस्थीकरण करना। एक चीज़ यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे ये जो आ है, सॉरी मतलब आभासिक में आ वहाँ पे नहीं दिया, वो कटा हुआ है। फिर यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, त लिख दिए थे तभी यहाँ पे नहीं होगा। तो श्रृंखला का अर्थ है आकृतियों का क्रमबद्ध रूप से व्यवस्थीकरण करना। इतना तक कोई दिक्कत नहीं है। फिर आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन हमने लिया। क्वेश्चन में ये जो श्रृंखला वाला जो क्वेश्चन दिया जाता है, इसमें क्या दिया जाता है? चार फिगर दिया जाता है। एक चार चार का दिया जाता है, एक क्वेश्चन में दिया जाता है चार फिगर का, एक आंसर में दिया जाता है। लेकिन क्वेश्चन में तीन फिगर ही दर्शाया जाता है और एक को क्या किया जाता है, मतलब इसके आगे क्या होगा, series में ना है तो इसके आगे क्या होगा इसी को हमको बताना है। तो पहला फिगर में हम देखते हैं कि दो भुजाओं वाला चित्र है, फिर दूसरा में देखते हैं कि तीन भुजाओं वाला चित्र है, फिर चौथा में देखते हैं तो चार भुजाओं वाला है। तो ये तो series में चल रही है, हम तो जानते हैं series मतलब श्रृंखला, मतलब क्रमबद्ध रूप से तरीके से सजाना। ये दो था, ये तीन था, ये चार था, तो अगला क्या होना चाहिए? पाँच। तो ऑप्शन जिसमें मिलेगा पाँच, तो वो हम क्या करेंगे, टिक कर देंगे। तो हमारा जो ऑप्शन नंबर कितना होगा, दो होगा। तो यहाँ तक समझने में कोई दिक्कत? ये था हमारा, नोट कर लीजिएगा, आकृतियों की भुजाओं या रेखाओं की संख्या में वृद्धि या कमी पर आधारित ये एक क्वेश्चन था। ऐसा ऐसा भी और एक क्वेश्चन लेते हैं, तब आगे फिर हम दूसरे पॉइंट पर आएंगे। तो एक क्वेश्चन और लेते हैं, ठीक ना। तो चलिए एक क्वेश्चन और लेते हैं हम लोग। तो इसको बनाइए, क्वेश्चन लिखिए यहाँ पे, जैसे जैसे हम बताते चलते हैं आप लोग भी उसी तरह बनाते चलिए, प्रैक्टिस कीजिएगा। तब आपको यदि श्रृंखला में एक भी गलती होता है तो समझिए कि यहाँ पर से गलती होना अब बंद हो जाएगा। प्रैक्टिस करना है। यहाँ पे चित्र बना लीजिए पहले। पहले हमें क्या करना है, चार बॉक्स बनाना है, क्या कि चार बॉक्स में ही हमें प्रश्न दिया जाता है। फिर हमें क्या दिया जाता है, आंसर शीट दिया जाता है उसी में। तो यहाँ पे एक आंसर शीट भी लिख लेंगे, बना लेंगे हम लोग। चलिए एक दो तीन चार, चार बॉक्स बन गया। अब देखिए पहला जो फिगर यहाँ है इसमें कितना फिगर दिया, कितना भुजाओं वाली संख्या दिया गया है। अभी भुजाओं वाली पढ़ रहे हैं तो इसमें एक दो तीन चार पाँच और छः, छः भुजाओं वाली है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं तो पाँच भुजाओं वाली, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच, एकदम देखिएगा ध्यान से। फिर देखिए यहाँ पे चार भुजाओं वाली, ठीक है, चार। अब यहाँ पे क्वेश्चन टेक मतलब आपको यहाँ पे वाट दे दिया गया है, मतलब इसके बाद इस बॉक्स में क्या भराएगा। तब चलिए अब आंसर शीट पे आते हैं हम लोग। आंसर शीट पे दिया गया है पहला नंबर फिगर में चतुर्भुज, दूसरा में दिया गया है त्रिभुज, फिर पांचवा में दिया गया है षष्ठभुज, फिर ये पांचवा कर तीसरा में दिया गया षष्ठभुज और चौथा में क्या दिया गया है? पंचभुज। Option number A, B, C और डी, इसी चारों में से किसी एक फिगर को हमें यहाँ पे चुनना है। तो अब ध्यान दीजिएगा आप लोग, अभी आपको बताए थे कि श्रृंखला मतलब क्या होता है। श्रृंखला का अर्थ है आकृतियों का क्रमबद्ध रूप से व्यवस्थीकरण करना। मतलब कोई भी चीज़ हमें दिया गया है उसे हम series में लाएंगे, मतलब श्रृंखला में उसे दर्शाएंगे। जैसे एक कहते हैं ना, जैसे क्लास में कहते हैं ऑर्डर ऑफ हाइट लग जाइए, तो पहले छोटा बच्चा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, उससे बड़ा, उससे बड़ा लगते हैं ना ऐसे लाइन। तो उसी तरह से यहाँ पर भी मतलब क्रमबद्ध तरीकों से हमें क्या करना है, सजाना है। तो पिक्चर में तो पहले हमें क्रमबद्ध तरीकों से सजाया हुआ है क्वेश्चन में, उसके बाद मतलब वहाँ पे हमें दिमाग लगाना है, तर्क शक्ति लगाना है। कहते हैं ना, अभी क्या आपको बताया, तर्क शक्ति मतलब आभासिक तर्क शक्ति, Nonverbal Reasoning, तर्क शक्ति लगाना है हमें। तो तर्क शक्ति लगाएंगे तो यहाँ पे देखिए तो कितना भुजा दिया गया है, छः भुजा दिया गया है। फिर दूसरा पिक्चर में कितना दिया गया है, पाँच भुजा दिया गया है। इसमें कितना दिया गया है, चार भुजा दिया गया है। तो अब इसके बाद क्या आना चाहिए, तब आप तो होशियार हैं, आप तो जानते हैं, आप तुरंत बना दीजिएगा। अरे इसके बाद तो तीन आएगा, तो तीन नंबर देखिए किस में है, बी में। इस पर हम क्या करेंगे, गोला कर देंगे, यहाँ पे लिख देंगे आंसर। इसका जो आंसर होगा बी होगा, ऑप्शन नंबर बी। कोई दिक्कत नहीं। अब चलिए अब दूसरे हम क्वेश्चन लेते हैं और दूसरा पॉइंट पर आते हैं। तो चलिए हम लोग क्या करेंगे, अब दूसरा क्वेश्चन लेते हैं, ठीक ना। तो हमारे पास क्वेश्चन उपलब्ध है, एकदम स्थिर से चलिए और एकदम बढ़िया से आपको समझाएंगे, ठीक है। ये पिक्चर हो गया और एक और पिक्चर बना लेना है, चार बॉक्स बनाना है इसके अंदर। यहाँ पे ऑप्शन लिख लीजिए A, B, C and D. ये हमारा क्या है, ऑप्शन है। अब फिगर बनाते हैं। तो क्वेश्चन में फिगर दिया गया है एक दो तीन चार, यहाँ पे चार ये दिया गया है। उसके बाद एक दो तीन चार तीन और एक दो तीन, तीन बिंदु दिया गया है और एक कट दिया गया, ठीक है। अब समझना है बढ़िया से। चलिए दूसरा पेन ले लेते हैं। यहाँ पर से हम लोग आते हैं एक दो तीन चार, एक दो एक दो, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक कट एक कट, ठीक है। फिर ध्यान दीजिए, एक दो तीन चार, सॉरी एक एक, और यहाँ पे क्या दिया गया है, एक कट एक कट एक कट, ठीक है। फिर आगे बढ़िए, एक दो तीन चार, एक कट एक कट एक कट और एक कट। ये हमें क्वेश्चन दिया गया। अब ध्यान से देखना, series यहाँ पे पता करना है, ठीक ना। तो यहाँ पे जब पता कीजिएगा series, अब यहाँ पहले हम लोग आंसर शीट पहले लिख लेते हैं। आंसर शीट देखिए, आंसर शीट में दिया गया है एक दो तीन कट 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 और एक कट। उसके बाद फिर दिया गया है एक और यहाँ पे एक कट एक कट एक कट और एक कट, ठीक है। इसके बाद आते हैं, इसके बाद हमें दिया गया है एक कट एक कट एक कट एक कट और एक कट और दिया गया है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे आएंगे, इसके बाद दिया गया एक कट एक कट एक कट एक कट और एक कट, मतलब ये हमें क्या दिया गया है, आंसर शीट दिया गया है और ये हमारा क्या है, क्वेश्चन है। यहाँ पे लिख लीजिए आंसर शीट, ठीक है ना, उत्तर चित्र दिया, मतलब उत्तर पुस्तिका दिया गया, क्वेश्चन और आंसर। यहाँ पे अब आपको series पता करना है कि इस फिगर में series क्या चल रहा है, ठीक ना। series देखिए तो यहाँ पे देखेंगे पहले कि हमारे पास जो पहला चित्र दिया गया था, इसमें नोट करना है, ध्यान देना है कि यदि यहाँ पे x दिया है तो ज़रूर यहाँ पे दो बिंदु होगा, यहाँ पे इसके जगह पे देखिए इधर पिक्चर बनाते हैं, ठीक है ना, पहला नंबर पिक्चर, पहला पिक्चर नहीं समझिएगा तो क्वेश्चन नहीं बनेगा। तो एक बिंदु, दो बिंदु, तीन बिंदु और एक चार बिंदु, चार बिंदु दिया गया है पहला लाइन में। उसके बाद आइए दूसरा लाइन में, यहाँ पे था ज़रूर यहाँ पे इस तरह का होगा, जैसे एक चार चार, तो यहाँ पे एक दो तीन और चार, एक दो तीन और चार, इस तरह से पिक्चर ज़रूर दिया गया होगा, ठीक है ना। तो इसी को डिवाइड कर देते हैं दो बॉक्स में। इसके बाद क्या किया ये कि इस, इस चित्र को इसमें कन्वर्ट किया। तो इसमें देखिए यहाँ पर दो गोला हटते के साथ, दो जो बिंदु हटते के साथ एक यहाँ पे क्या आता है, एक्स आ जाता है। तो ये फिगर जैसे का तैसे है, ठीक ना। यहाँ पे क्या आया, एक्स आ गया, और दो गोला हट गया तो एक एक्स आ गया, तो इसको जैसे था उसे उतार दीजिए, ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद देखिए, उसके बाद फिर क्या करता है, अब यहाँ पे एक पहला नंबर पिक्चर यहाँ बनाए, अब इससे रिलेट करना है, अब इससे रिलेट करना है इसको। जब यहाँ पे दो बिंदु था, फिर यहाँ पे दो बिंदु मतलब कम हुआ, फिर एक एक्स बढ़ गया, ठीक है। उसके बाद फिर देखिए तीसरा नंबर पिक्चर में फिर एक बिंदु हटता है, दो बिंदु हटता है तो एक एक्स आ जाता है। फिर देखेंगे तो ये जब घटता है तो फिर एक एक्स और आ जाता है। अब समझ में आया series क्या है, मतलब दो बिंदु पर एक एक्स आ जाता है, मतलब दो बिंदु घटती है तो एक बिंदु क्या होती है, मतलब एक एक्स आ जाती है। तो समझिए कि जब दो दो बिंदु घट रही है और एक एक्स आ रहा है, तो अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि अगला जो हमारा जो पिक्चर होगा यहाँ पे, ये तो हम आपको चार पिक्चर बना दिए, ठीक ना, लेकिन एक और पिक्चर यहाँ पे आंसर शीट के तौर पे दिया गया है, तो उसको पिक्चर हम नहीं बनाए हैं, तो यहाँ पर एक बना लेना है बॉक्स आपको, ठीक ना। ये पांच पिक्चर वाला चित्र था, एक बॉक्स इधर साइड में बना लीजिएगा तो यहाँ पे छूट गया था। तो इसी से आपको चूज करना है कि कौन सा आंसर होगा, ठीक ना। तो चलिए देखते हैं इसके बाद जो हमारा आंसर होगा पहले तो इस क्वेश्चन के ऊपर क्या कर लीजिएगा, यहाँ पे लिख लीजिएगा, निम्नलिखित में से कौन सी उत्तर आकृति प्रश्न आकृति में दी गई आकृति श्रृंखला का क्रम जारी रखेगा। फिर से सुन लीजिए, निम्नलिखित में से कौन सी उत्तर आकृति प्रश्न आकृति में दी गई आकृति श्रृंखला का क्रम जारी रखेगा। तो अब यहाँ पे समझना है, तो यहाँ पर तो हमें क्वेश्चन दिया गया है, चार क्वेश्चन दिया गया है। अब इसी में से कह रहा है कि इसके बाद जो भी चित्र आएगा, मतलब जो क्रम जारी रखेगा, इसी में से चुनना है आपको, ठीक ना। तो ये हमें चार दिया गया था, लेकिन यहाँ पे बॉक्स नहीं बनाना है, छोड़ दीजिएगा। ये आपको चार बॉक्स ही दिया गया है और चार बॉक्स में क्वेश्चन भी दिया गया है, लेकिन यहाँ पे कह रहा है क्वेश्चन में कि आकृति प्रश्न मतलब उत्तर आकृति प्रश्न आकृति में दी गई आकृति श्रृंखला का क्रम जारी कौन सा रखेगा। तो जब हम देख रहे थे कि दो बिंदु पर एक एक्स आ रहा था, तो अब वही चीज़ खोजना है यहाँ पे। यहाँ पे देखिए तो एक दो तीन चार, यहाँ पे तो पहला नंबर ऑप्शन होगा नहीं, क्योंकि यहाँ पे एक बिंदु घटा, ठीक है ना, और चार चार हमारा संख्या है एक्स का, यहाँ पे तो पहले से चार था ही। दूसरा में आइए, यहाँ पे दो बिंदु घटा लेकिन फिर चार ही संख्या है एक्स की, तो ये भी नहीं होगा। फिर आएंगे सी पर देखेंगे, सी पर देखते हैं कि एक एक्स बढ़ जाता है, मतलब दो बिंदु जरूर घटा होगा। देखिए तो फर्स्ट लाइन में एक दो, मतलब यहाँ पे दो दो चार चार था, यहाँ पे कितना बचा दो, दो मतलब घटा और एक एक्स आया। तो इसका मतलब यहाँ पे जो आंसर होगा, जो क्रम जारी रखेगा, वह ऑप्शन नंबर सी है, ठीक ना। इतना दूर समझने में कोई दिक्कत? अगर नहीं दिक्कत है तो एकदम कमेंट में कहिएगा यस सर समझ गए क्वेश्चन नंबर थर्ड, समझ गए क्वेश्चन नंबर टू, समझ गए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। इस तरह से आपको कमेंट में जवाब देना है। तो चलिए अब पहले यहाँ पे नोट कीजिए, यहाँ पे नोट करना है, नोट कीजिए, note two, note number two है, ठीक ना। तो नोट करना ये है इसमें कि आकृतियों के तत्वों, आकृतियों के तत्वों डिजाइनों में, डिजाइनों की संख्या में, डिजाइनों की संख्या में वृद्धि कमी पर आधारित प्रश्न, कमी पर आधारित प्रश्न, ठीक ना। ये था हमारा, एक बार रिकॉल करते हैं, मतलब दोहरा लेते हैं, ठीक ना। तो क्वेश्चन ये था हमारा, जितना दिया गया था इसमें series हमें मालूम करना था कि अगला series होगा कौन सा, ऑप्शन में हमें टिक करना था सिर्फ। तो यहाँ पे देखें ये था, लेकिन समझना इसको है, आकृतियों के तत्वों और डिज़ाइनों, आकृति में तत्व जो भी दिया गया है, ठीक है ना, और डिज़ाइन जो भी दिया रहेगा कि संख्या में वृद्धि या कमी पर आधारित प्रश्न। अब वहाँ पे पहला नंबर में क्या था, पहला नंबर में क्या था? आकृतियों की भुजाओं या रेखाओं की संख्या में वृद्धि या कमी पर आधारित था। तो दोनों में अंतर समझ गए। यहाँ पे क्या दिया गया है? आकृतियों की भुजाओं या रेखाओं की संख्या में वृद्धि और कमी पर आधारित प्रश्न था। और ये क्या था? आकृतियों के तत्वों, डिजाइनों की संख्या में वृद्धि कमी पर आधारित प्रश्न। जैसे यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे मतलब मेरे पास क्या था? भुजा रेखा था, तो उसकी कमी के बारे में। अब ठीक, अब यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे आकृतियों के तत्व मतलब जो भी आकृति दिया गया है उसमें से कुछ एक घटते जा रहा है, घट रहा है और फिर एक आ भी रहा है। मतलब आकृतियों के तत्वों, डिजाइनों की संख्या में वृद्धि या कमी पर आधारित प्रश्न। मतलब पहला जो आज का जो हमारा लेक्चर में सिर्फ दो प्रकार का ही आपको बताएं, जिसमें कि एक कमी मतलब रेखाओं की कमी और भुजाओं की कमी के बारे में, और एक आकृतियों के तत्वों, डिजाइनों की संख्या में वृद्धि या कमी के बारे में। अब यदि आप श्रृंखला या series बनाएंगे तो आपको यदि इस तरह के प्रश्न यदि दिखेंगे आपको, तब आप आसानी से उसको हल कर लीजिएगा। मतलब अब आपको कॉन्सेप्ट सीख गए कि अच्छा ये प्रश्न इस तरह से ही बनेगा, जहाँ पे मिस्टेक होता था अब वह मिस्टेक कभी नहीं होगा, गारंटी है मेरी। तो चलिए इस तरह का प्रश्न इस तरह से बनाना है, जैसे जैसे भी बताएं, और भी बहुत सारा क्वेश्चन करेंगे, लेकिन आज का लेक्चर इतना ही। तो चलिए धन्यवाद, आपका दिन मंगलमय हो। और जो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए धन्यवाद।
रुकिए रुकिए, सुनिए अब ध्यान से। यदि आप नवोदय विद्यालय की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे इस चैनल पे बने रहिए, लेकिन इसके अलावा यदि आपको ट्रिक पढ़ना है, मतलब अलग से यदि आपको ट्रिक पढ़ना है तो आप हमारे दूसरे channel Y D P public all classes पे जाके विजिट कर सकते हैं। तो वहाँ पे आपको ओनली सिर्फ ट्रिक पढ़ने को मिलेगा, एक एक ट्रिक, मतलब इतना ट्रिक कि आपको सवाल बनाने में कोई भी कठिनाई नहीं होगी। तो जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप वहाँ पे उस पर क्लिक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और रोज़ाना सुबह 9 बजे और शाम 4 बजे आप हमारे चैनल पे आइए और ट्रिक पढ़ के जाइए।